ये कोशन देखो, कोशन नमबर 12 आप से कहा रखा कि एक ट्रक है जो स्टार्ट हो रहा है, रेस्स है और रोल्स डाउन हो रहा है, हिल को रोल डाउन करता हुआ आ रहा है विद अ कॉंस्टेंट एक्सिलरिशन से है, वो एक हिल पर लुडखता हुआ आ रहा है तो आप से क्या कहा रहा है, if it travels a distance of 400 meter distance of 400 meter in 20 seconds और उसने 20 seconds में 400 meter के distance ट्रावल कर ली चलो अच्छी बात है, आगे क्या कहा रहा है, find a force दो को force निकालने के लिए आपको मास चाहिएगा, ट्रक का मास दिया हुआ है, 7 ton है यह 7 है, 7 ton मास दे रहा है, तो कहीं नहीं आपको acceleration चाहिए, क्या चाहिए आपको acceleration चाहिए, तो acceleration निकालने के लिए आपको distance दे रही है distance is equal to होता है, ut plus half a t square, distance आपको दे रहा है, 400 meter तक ट्रक चल गया starting from rest, इसका मतलब है initial velocity 0, तो यह 0 तो सब 0, half रह जाएगा यह आपको निकालना है, कितना time लगा, 20 second, 20 का square कितना लगा, 400 तो 400 से 400, एक बार कड़ी है, दो, एक के साथ multiply रहा है, दो हो जाएगा, तो acceleration आगए, दो का force is equal to होता है, mass into acceleration, mass कितना 7 ton, एक ton के अंदर होता है, 1000 kilo और acceleration कितना 2 का, तो यह हो जाएगा, 14,000 तो 14,000 newton का force लग रहा होगा, कितने का, 14,000 newton, मतलब बारवे का a option बिलकुल correct हो जाएगा, hope so यह भी किलिए होगा, आगे बात करते हैं, बहुत सारे questions हैं हार